हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं कक्षा एकादशी प्रथमा पाठ कुशल प्रशासन। प्रस्तुत अंश वाल्मीकि रामायण के अयोध्या कांड के सौवें सर्ग से लिया गया है। आप सबने रामायण पढ़ी है, आप सब जानते हैं जब भगवान श्री राम चित्रकूट में रह रहे थे उस समय बहुत अधिक व्याकुल भरत श्री राम से मिलने आते। जब भरत श्री राम से मिलने आते हैं तो श्री राम उनसे कुशल प्रश्न करते हैं और ये कुशल प्रश्न क्या है जो उस समय की राजनीति पर प्रकाश डालते हैं। उस समय राजनीति कैसी थी, उनकी राज्य व्यवस्था कैसी थी, ऐसे अनेक प्रश्नों को बड़े सहज ही बता देते हैं। उस समय श्री राम ने भरत से प्रश्न किया, क्या उन्होंने मंत्रियों की नियुक्ति शास्त्रोक्त अपेक्षाओं के अनुरूप की? क्या वे मंत्रणा शास्त्रों की विधि से करते हैं? क्या उनके वेतन का भुगतान समय से किया जाता है? ये पाठ्यांश प्रशासनिक व्यवस्था की दृष्टि से न केवल उस समय महत्वपूर्ण था बल्कि आज भी महत्वपूर्ण है। आज भी सब चाहते हैं कि राम राज्य आ जाए। ऐसा क्यों चाहते हैं? क्योंकि उस समय की राजनीति सर्वश्रेष्ठ राजनीति थी जहां स्वार्थ के लिए कोई स्थान नहीं था। तो आओ पढ़ते हैं कुशल प्रशासनम। कुशल मतलब कुशल और प्रशासनम मतलब प्रशासन। सुंदर राजनीति से किया हुआ कुशल राज्य का संचालन। जटिलम चीरवसनम प्रांजलिम पतितम भुवि ददर्शम रामो दुदर्शम युगान्ते भास्करम यथा। बच्चे देख रहे हो, मैंने इसमें संधियां लिख दी है। प्र जमा अंजलिम, रामः जमा दुदर्शम, युग जमा अंते। जटिलम जटाधारी यानी कि जटा संति यस्य, जटा को धारण किया है जिसने, तो जटाएं है जिसकी, जटाधारी को। चीरवसनम, चीरम वसनम यस्य तम, पेड़ की छाल ही है वस्त्र जिसके। प्रांजलि प्रणाम करके, हाथ जोड़कर प्रणाम करने वालों को। पतितम गिरे हुए, भुवि भूमि पर, ददर्श देखा, राम राम ने, दुदर्शम बुरी दशा वाले, युगांते युग के अंत में, भास्करम सूर्य, यथा जैसे। ये तो है शब्द बाय शब्द। आओ इसका अन्वय देखें। बेटा, किसी भी श्लोक का जब हम अनुवाद करते हैं, हिंदी करते हैं, तो उसका अन्वय करना बहुत जरूरी है, उससे बहुत आसान हो जाता है। और अन्वय होता क्या है? अन्वय होता है पद्यांश में हमारे जो वाक्य होते हैं वो छंदों के हिसाब से होते हैं और वो गाए जा सकते हैं, उस विधि में होते हैं। लेकिन जब हम अन्वय करते हैं तो उसको हम गद्यांश की तरह सीधा कर लेते हैं, जिससे वो हमारे लिए आसान हो जाता है। राम राम ने जटिलम जटा धारण किए हुए, चीरवसनम पेड़ की छाल पहने हुए, प्रांजलि हाथ जोड़कर प्रणाम करने वाले, भुविम पतितम भूमि पर गिरे हुए, मतलब दंडवत प्रणाम करने वाले, भूमि पर गिरकर दंडवत प्रणाम करते हैं ना बेटा, वो दंडवत प्रणाम करने वाले, दुदर्शम ददर्श, दुदर्शम बुरी दशा वाले, इसमें भरतम नहीं लिखा हुआ, बुरी दशा वाले भरत को ददर्श देखा। कैसे देखा? यथा युगान्ते भास्करम, जिस प्रकार युग का अंत हो जाने पर सूर्य, यानी कि सूर्य से भरत की तुलना की गई। जब युग का अंत होने पर यानी कि प्रलय, प्रलय होने पर, प्रलय होने पर किसी भी चीज का महत्व उसके होने तक है। जैसे अगर हम हैं तो ही हमारा महत्व है, हम नहीं है तो हमारा कोई महत्व नहीं है। जब संसार नहीं है तो फिर सूर्य का भी महत्व खत्म हो जाएगा, क्योंकि प्रलय हो गई है। तो प्रलय होने तक, प्रलय हो, जब तक हम, जब तक ये पृथ्वी है तभी तक सूर्य का महत्व है, उसके बाद तो सूर्य भी कांतिहीन हो जाए। कहने का भाव ये है, राम ने जटा धारण किए हुए, पेड़ की छाल पहने हुए, दंडवत प्रणाम करने वाले भरत को बुरी दशा में ठीक उसी प्रकार देखा जैसे युग के अंत में सूर्य दिखाई देता है। इसमें से हम एक प्रश्न पूछ सकते हैं, जटिला कहा आसीत, जटिल कौन था, जटाधारी कौन था? हिंदी बोलते ही आपने अपने आप कर लेना है भरत। आकाशे इति पदस्य विलोम पदम किम? भुवि। आकाश का विलोम पद क्या है? भुवि। जटिलम चीरवसनम प्रांजलिम पतितम भुवि, ये सब किसके विशेषण है? भरत के। द्वितीय श्लोक, कथंचित अभिविज्ञाय विवर्ण वदनम दृशम भ्रातरम भरतम रामः परिजग्रह पाणिना। संधि देखो बेटा, इसमें कथंचित किसी प्रकार, अभिविज्ञाय जानकर, पहचान कर, विवर्ण वदनम पीला पड़ गया है मुख जिसका, कृशम कमजोर, भ्रातरम भरतम भाई भरत को, भ्रातरम भरतम विशेषण विशेष्य भाव है। राम राम ने, परिजग्राहा उठाया, पाणिना हाथ से। अन्वय देखते हैं बेटा, राम राम ने, विवर्ण वदनम पीले पड़ गए चेहरे वाले, कृशम अत्यंत कमजोर, भ्रातरम भरतम भाई भरत को, कथंचित अभिविज्ञाय किसी प्रकार पहचान कर, पाणिना परिजग्राहा अपने हाथों से उठाया। राम ने पीले पड़ गए चेहरे वाले अत्यंत कमजोर अपने भाई भरत को किसी प्रकार पहचान कर अपने हाथों से उठाया।
कहने का भाव ये है, ये उनके बहुत अधिक प्रेम का सूचक है ये श्लोक कि भरत इतने कमजोर पड़ गए थे राम के वन जाने के बाद। जब उन्होंने भरत ने ये सूचना सुनी तो उनका शरीर भी कमजोर हो गया, वो कमजोर हो गए एकदम से, उनका चेहरा भी पीला पड़ गया। तो ये प्रेम की पराकाष्ठा है। भरत राम से बहुत अधिक प्रेम करते थे, ये उनके प्रेम की पराकाष्ठा है। तो इसमें से प्रश्न देखते हैं। भ्रातरम भरतम अन्यो पद्यो विशेषण पदम की, भ्रातरम विशेषण और भरतम क्या है? विशेष्य। पहचानते कैसे हैं बेटा ये विशेषण और विशेष्य? देखो विशेषण क्या होते हैं, जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताए वो कहलाते हैं विशेषण। हमारे पास संज्ञा शब्द क्या है? भरतम। तो भरतम भाई भरत को, तो भाई क्या हो गई? भरत की विशेषता। तो भ्रातरम हो गया विशेषण और भरत की विशेषता बताइए, इसलिए भरतम हो गया विशेषण। भरत की इसमें और भी कोई विशेषता है? विवर्ण वदनम दृश्यम। अभिविज्ञाय इति शब्दे का प्रत्यय, कौन सा प्रत्यय इसमें? अभि उपसर्ग, वि उपसर्ग, ज्या धातु, ल्यप प्रत्यय। हस्तेन इति शब्दस्य पर्यायवाची किम? पर्यायपदम किम? पाणिना। आघ्राय रामः तं मूर्धिनः परिष्वज्य च राघवम् अंके भरतम आरोप्य पर्यपृच्छत् सादरम। आघ्राय सूंघ कर, राम राम ने, तम उसको, यहाँ संधि है बच्चों, राम जमा तम, मूर्धिनः सिर से, परिष्वज्य आलिंगन करके, च और, राघवम बच्चे राघव मतलब रघुवंशी, रघुवंशी राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न सभी है, पर यहाँ पर राम बात कर रहे हैं भरत की, तो हमारा राघवम का मतलब है यहाँ पर भरत को। अंके गोद में, भरतम भरत को, आरोप्य बिठाकर, पर्यपृच्छत पूछा, सादरम आदरेण सहितम आदर सहित। अन्वय देखते हैं बेटा। राम राम ने तो, तम राघवम उस रघुवंशी, भरतम भरत को, मूर्धिनः आग्राय सिर से सूंघ कर, परिष्वज्य आलिंगन करके गले लगाकर, और अंके आरोप्य और गोद में बिठाकर, सादरम पर्यपृच्छत आदर सहित पूछा। राम ने तो उस रघुवंशी भरत को सिर से सूंघ कर आलिंगन करके और गोद में बिठाकर आदर सहित पूछा।
कहने का भाव ये है, अब राम के प्रेम की पराकाष्ठा है कि राम ने कितने आदर से अपने भाई भरत को उठाया और उनको गले से लगाया और फिर उनसे आदर सहित प्रश्न पूछे, और प्रश्न भी ऐसे जो राजनीति से संबंधित है। ये हम अभी आगे पढ़ेंगे। रामः अंके कम आरोपितवान, राम ने गोद में किसको बिठाया? प्रश्न की हिंदी सुनते ही सबको समझ में आया होगा, भरतम, भरत को बिठाया। अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम किम, इस वाक्य में क्रियापद क्या है? पर्यपृच्छत। अब हम देखते हैं इसकी व्याकरण। संधि, युगान्ते, युग जमान्ते, कथंचित अभिविज्ञाय, कथंचित जमा अभिविज्ञाय, भरतम आरोप्य, भरतम जमारोप्य, रामस्तम मूर्धिना, रामः जमातम जमा मूर्धिना, पर्यपृच्छत, परिजमा पृच्छत, रामो दुदर्शम, रामः जमा दुदर्शम। समासा युगान्ते युगस्य अन्ते, जटिलम जटा सन्ति यस्य तम, चीरवसनम चीरम वसनम यस्य तम, विवर्णवदनम विवर्णम वदनम यस्य तम। प्रत्ययः पतितम पत जमत अभिविज्ञाय अभिजमवि जमज्या जमल्यप आग्राय आजमग्रा जमल्यप परिष्वज्य परिजमाश्वज्जमल्यप। रिक्त स्थान पूर्ति करो। रामा ददर्श दुदर्शम युगांते डैश यथा भास्करम यथा अंके डैश आरोप्य रामा सादरम पर्यपृच्छत भरतम। तो अगली वीडियो में हम देखेंगे क्रमशः एक दो तीन श्लोकों का पठित अवबोधनम। आज के लिए इतना ही।